किसी भी एप्लीकेशन फॉर्म का जब आप payment करते हो तो payment करते वक्त ना अक्सर ऐसा होता है, खासकर एनटीए से रिलेटेड जितने भी आपके एप्लीकेशन फॉर्म निकल रहे हैं, अक्सर बच्चों की payment फंस जाती है। तो इसका क्या सॉल्यूशन है, आपको किन बातों का ध्यान देना चाहिए जिससे आपकी payment ना फंसे, आज के वीडियो में मैं वही आपको बताने वाली हूँ। Hello everyone, welcome to Sparkup Classes, this is suman Yadav. सबसे पहली बात, आपका नेटवर्क कनेक्शन बहुत अच्छा होना चाहिए। अगर आपका नेटवर्क फंस रहा है और आप फंसते हुए नेटवर्क में आप अपना फॉर्म फिलअप कर रहे हो जैसे तैसे, तो आप वहीं रुक जाओ, फी payment मत करो, क्योंकि डेफिनेटली है फी payment फंसेगी। अगर आपका नेटवर्क जरा भी फंस रहा है तो फी payment आपकी नहीं होगी प्रॉपरली, फंस जाएगी। ठीक है, तो आप नेटवर्क कनेक्शन प्रॉपर रखो। अगर ऐसा है कि आपके घर पे नेटवर्क प्रॉपर नहीं है, आपने अपना फॉर्म फिलअप कर दिया, तो बच्चों फी payment के लिए किसी कैफेटेरिया वाले के पास जाओ या किसी वाईफाई वाले पर्सन के पास जाओ, या फिर वेट करो, सुबह वगैरह के टाइम करो, सुबह अक्सर नेटवर्क क्लियर रहता है तो उस टाइम आप ट्राई करो। ठीक है, तो पहली बात तो ये नेटवर्क कनेक्शन अपना स्टेबल रखो। दूसरी बात, आप कोशिश करो कि आप कार्ड payment करो। कार्ड payment से फंसने के चांसेस बहुत कम होते हैं, लेकिन अगर आप यूपीआई वगैरह इस्तेमाल करते हो तो कई बार पैसे फंस जाते हैं। तो आप कोशिश करो कि कार्ड payment करो, अगर हो पाए तो कार्ड payment करो, डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड से आप payment करो, debit card is best one. Okay, तीसरी बात, तीसरी बात अगर बाई चांस आप, आपने payment कर दिया और आपका payment फंस गया, तो आप तीन दिन तक वेट करोगे। तीन दिन के वेट करने के बाद या तो आपका जो फीस है वो सक्सेसफुल हो जाएगा या फिर आपका रिफंड हो जाएगा। 90% केसेस में ऐसा होता है, लेकिन कभी-कभी बच्चों का नहीं भी रिफंड होता है, एक आध महीने बाद कभी रिफंड होता है। सो वेट करने के अलावा उसमें कुछ कर नहीं सकते। ठीक है, एक और बात का आपको ध्यान रखना है, जब भी आप payment कर रहे हो तो कभी भी बैक बटन प्रेस मत करना अनटिल अनलेस वो सक्सेसफुल दिखाए। आपको चाहे पाँच मिनट लगे, दस मिनट लगे, आप उसी स्क्रीन पे रहना, बैक मत आना। बैक आने से क्या होता है ना, फिर payment वहीं पे रुक जाता है। आप मान लो आपने कार्ड वगैरह का नंबर वगैरह डाला, payment के लिए क्लिक किया और अपना जो ओटीपी वगैरह आया वो सब डाल के आपने payment पे प्रोसीड किया, तो वो कुछ टाइम लेता है, कुछ देर तक वो घूमता है, बफरिंग करता है, कुछ टाइम लेता है और एटलीस्ट पाँच मिनट का कभी-कभी टाइम ले लेता है वो। ठीक है, कभी-कभी तुरंत हो जाता है, कभी-कभी पाँच छह मिनट का टाइम लेता है। तो आप उसी स्क्रीन पे रहा करो, बैक मत आया करो। वंस एक बार आप बैक आ गए ना तो फिर उस स्क्रीन पे जाना मुश्किल हो जाता है एंड payment आपकी फंस जाती है वहीं। ठीक है, तो नेटवर्क कनेक्शन प्रॉपर रहना, स्क्रीन मत छोड़ना और कोशिश करो कार्ड से payment करो। ये तीन तरीका अपनाओगे तो शायद ही आपका payment फंसे। ठीक है, शायद ही, गारंटी तो नहीं दी जा सकती। ये मेरा अंदाजा है कि ऐसे करने से payment जल्दी नहीं फंसते हैं, रेयरली ही कभी फंस सकता है, जल्दी नहीं फंसेगा ऐसे payment, अगर ये तीन चीजें रहे आपके पास तो। ठीक है, तो बहुत अलर्ट से अपना फॉर्म भरो, फीस payment करो अच्छे से और कोई गलती मत करो फॉर्म में, वरना आपको महीने भर परेशान रहना पड़ता है कि अरे ये मेरी गलती हो गई, अब हम क्या करें, है ना। तो आराम से फॉर्म भरो, कोई जल्दीबाजी नहीं है। अभी 30 तारीख तक का डेट है JEE MAINS के लिए और किसी भी एग्जाम के लिए आप फॉर्म फिलअप कर रहे हो, ये सबके लिए कॉमन बात है, ठीक है। So wish you all the best for your exam. जो भी आप एग्जाम देने वाले हो, कोई गलती आपसे हो गई है तो करेक्शन विंडो का वेट करो, payment अटक गई है तो 2-3 दिन तक वेट करो, और कुछ नहीं कर सकते। Okay, so wish you all the best for your exam. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।